स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
सहायिका, विभिन्न श्रेणियों के पेंशन भोगियों, शिक्षकों का लंबित भुगतान, सभी प्रकार की छात्रवृत्तियां एवं पारा शिक्षकों से संबंधित है, जितने भी लंबित भुगतान है वो सबको भुगतान करने का निर्देश दिया गया। सहायिका, विभिन्न श्रेणियों के पेंशन भोगियों, शिक्षकों का लंबित भुगतान, सभी प्रकार की छात्रवृत्तियां एवं पारा शिक्षकों से संबंधित है, जितने भी लंबित भुगतान है वो सबको भुगतान करने का निर्देश दिया गया।
तो दोस्तों स्वागत है आपका अपने all India Anganwadi news channel की सच्ची खबरों में। जैसा कि आपने वीडियो देखा और वीडियो में कहा जा रहा है कि आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, पारा शिक्षक, इन सभी लोगों का विभिन्न श्रेणी के जितने भी पेंशन भोगी हैं, अगर इन सबका भुगतान वगैरह नहीं हुआ है मानदेय वगैरह का, तो इनका पैसों का भुगतान यथाशीघ्र करें, यानी कि बहुत जल्द करने की कोशिश करें। तो यहां पर शिविर वगैरह लगा करके पैसे का भुगतान बहुत जल्द किया जाएगा। ये एक छोटी सी सौगात है, ये सिर्फ आने वाले उस दिन की आप देख रहे हैं आगाज है एक तरह से, जो आंगनबाड़ी बहनों के साथ में पूर्व सरकार ने क्या किया, लाठियां चलाई, सब कुछ किया, उसके बाद में बहनों को कुछ नहीं दिया गया, मात्र पांच सौ रुपए बढ़ाए गए। यहां पर मैं साफ तौर पर कहना चाहता हूं ताकि हमारी कोई झारखंड की बहनें परेशान ना हो, मीडिया में देखेंगे उनको पता चलेगा कि कहीं मानदेय तो नहीं बढ़ा दिया गया। दरअसल मानदेय बढ़ा नहीं है, बढ़ेगा, इस चीज को लेकर के हम सोच सकते हैं। लेकिन अभी जो हुआ है, जो कल बैठक में जो फैसला लिया गया उसमें यह था कि जो भी भुगतान लंबित पड़े हैं तो उन भुगतानों को जल्द किया जाए। जैसे आंगनबाड़ी बहनों का ही मान लीजिए पैसा नहीं मिल रहा है, या केंद्र सरकार ने अगर पंद्रह सौ बढ़ाए थे, अगर वो झारखंड में नहीं मिल रहा है तो शायद वो भी आपका भुगतान हो जाए। तो जो भुगतान है उसके बारे में उन्होंने कहा है। और ये मत सोचिए कि हम लोगों का पैसा नहीं बढ़ाया जाएगा, क्योंकि उम्मीद बनाए रखिए। यहां पर अभी अभी सरकार सत्ता में आई और पहली कैबिनेट बैठक में आंगनबाड़ी बहनों को लेकर के कुछ चर्चा तो की, और मुझे उम्मीद है कि ये जीवन भर पांच जो इनका पांच साल होगा उसमें ये भूलेंगे नहीं आंगनबाड़ी और पारा शिक्षकों को, क्योंकि इनके लिए वो कुछ ना कुछ जरूर करेंगे। इन इन्हीं बहनों की वजह से ही ये सत्ता में यहां पर बैठ पाए। तो कहना यह चाहूंगा, सभी जिलों के लिखा गया है उपायुक्त विभिन्न प्रकार के अनुबंध कर्मियों, आंगनबाड़ी सेविका सहायिका, विभिन्न श्रेणियों के पेंशन भोगियों, सभी प्रकार की छात्रवृत्तियां एवं पारा शिक्षकों से संबंधित सभी लंबित जो भुगतान है उनको पूर्ण कराने के लिए प्रखंड तथा पंचायत स्तर पर शिविर लगाकर कार्रवाई करें। तो आप समझ गए होंगे कि जो पैसों का भुगतान नहीं हो रहा था, लेट लपेट चल रहा था, उन पैसों के भुगतान को लेकर के एक तरह का कहा गया है। अब हम बात आपको दिखाते हैं अपने यूनियन के भाई प्रेमचंद जो मीडिया प्रभारी हैं, उनकी तरफ से आए हुए मैसेज हमारे पास, जो कि आप देख सकते हैं। उन्होंने लिखा है, आगे मैं कहना चाहूंगा, ये रही कुछ ये देख लीजिए, ये हमारे पास मैसेज हमारे झारखंड से ही प्रेम भाई जी हैं, यूनियन की तरफ से मीडिया प्रभारी, उन्होंने ये भेजा था और उनका कहना है यह मैसेज सिर्फ आपको जानकारी के लिए भेजा गया है कि मुख्यमंत्री का शपथ लेते ही कार्य आरंभ कर दिया। देखिए, आप लोगों के मन में सवाल, बहुत से लोगों के मन में ये उठ रहे होंगे कि मुख्यमंत्री बन गए हैं, अब पैसा बढ़ा दे। देखिए, हर चीज की एक जो है समय निर्धारित होता है हर चीज का। यूं समझें कि नई सरकार सत्ता में आई है, पुरानी सरकार ने वहां पर क्या छोड़ा, क्या करके गए हैं, क्या गलत किया है, उन सभी चीजों को इन्हीं को देखना है। तो यहां पर सब्र बनाए रखिए और उम्मीद करूंगा जैसे ही उनके पास बजट होगा हमारा यूनियन मिलकर के मानदेय बढ़वाने की कोशिश अवश्य करेगा अपनी झारखंड की बहनों के लिए। वहीं पर कहना चाहूंगा आगे आप सभी भाई बहनों से कि यहां पर देख सकते हैं लिखा गया है और वहां पर जो झारखंड का प्रतीक है, जो लोगो है, उस पर भी विचार किया जाएगा। उसको बताया जा रहा है कि बदलने की जो है एक तरह से कोशिश करें या यूं कहें कि कार्रवाई वगैरह की जाएगी तो लोगो वगैरह भी बदला जा सकता है। तो आगे देख सकते हैं यहां पर। अब चलते हैं, आप लोगों को कुछ हमारे पास लेटर लगे हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं शीतलहर को देखते हुए। तो यहां पर एक नालंदा यानी कि आपका बिहार में पड़ता है, तो वहां से एक हमारे पास लेटर है। इसके संबंध में सबसे पहले मैं बता दूं, ये आपका छुट्टी को लेकर के नहीं है। इसके बारे में लिखा है कि सभी जो जीवी लिखा हुआ आंगनबाड़ी सेविका वगैरह के बारे में और आशा कार्यकर्ता वगैरह के बारे में भी है। लिखा है उन्नीस एक दो हजार बीस को आयोजित होने वाली मानव श्रृंखला निर्माण की तैयारी हेतु आयोजित बैठक में भाग लेने के संबंध में, यानी कि 19 जनवरी को नालंदा में शायद जो आपका है कार्यालय प्रखंड विकास पदाधिकारी और एकंगर सराय वगैरह लिखा हुआ, एकंग सराय और नालंदा वगैरह से ये खबर है। आप देख सकते हैं वहां पर उन्नीस तारीख को, 19 जनवरी को एक बैठक टाइप की होगी, बैठक आयोजित की जाएगी मानव श्रृंखला निर्माण की तैयारी के लिए, तो उसमें बुलाया जा रहा है। इसमें होगा क्या लिखा है, जल जीवन हरियाली, नशा मुक्ति, बाल विवाह उन्मूलन एवं दहेज प्रथा उन्मूलन के समर्थ में, समर्थन में दिनांक उन्नीस एक दो हजार बीस को आयोजित होने वाली राज्यव्यापी मानव श्रृंखला से पूर्व वातावरण निर्माण के लिए दिनांक तीस बारह दो हजार उन्नीस को समय ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे बता रहे हैं कि पूर्वाहन में स्थानीय डॉक्टर लिखा हुआ लाल सिंह त्यागी भवन जो आपका डाकल बंगला वगैरह है, एक एकंग सराय वगैरह से, से वहां से जो है बैठक वगैरह आयोजित की जाएगी। तो यहां पर बताया जा रहा है कि ये जो तिथियां दी गई हैं तीस तीस बारह दो हजार उन्नीस यानी कि आज के दिन और उन्नीस ग्यारह उन्नीस एक दो हजार बीस यानी कि उन्नीस जनवरी, आज उन्नीस आपका एक तीस दिसंबर और आपका उन्नीस जनवरी को ये बैठक होंगी। इन तिथियों पर आने की कृपा करें, ऐसा बताया जा रहा है। तो विश्वास भाजन जी हैं आपके, तो जैसा कि देख सकते हो बिहार वगैरह से ये बुलावा, बिहार की जो भी वहां पर बहनें हैं उनकी तरफ से, तो यहां पर देख सकते हैं बिहार की बहनों के लिए भी सूचना। आगे मैं कहना चाहूंगा मेरठ से हमारे पास एक लेटर लगा है उनतीस तारीख का, यानी कि कल के दिन अवकाश के संबंध में, और ये सैमा बहन ने अपने ग्रुप वगैरह में डाला था। तो आप देख सकते हैं वहां पर बताया जा रहा है कि जितने भी आपके बोर्ड हैं, आंगनबाड़ी केंद्रों का भी जिक्र किया गया है लेटर में कि आंगनबाड़ी केंद्र भी जो है तीस बारह दो हजार उन्नीस से इकतीस बारह दो हजार में जो है कक्षा एक से आठ तक की कक्षाओं का अवकाश घोषित किया जाता है तथा कक्षा नौ से बारह तक की कक्षाओं का संचालन प्रातः साढ़े नौ बजे से सुनिश्चित किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी एक से लेकर के आठ वाले का जो कक्षे हैं तो उनमें जो है बताया जा रहा अवकाश रहेगा आपका कल तक, कल इकतीस तारीख है, उसके बाद में जो भी होगा आगे देखा जाएगा। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी मेरठ की तरफ से निकला हुआ ये लेटर आपके सामने था। वहीं पर दोस्तों कहना चाहूंगा, अब सबसे बड़ी खबर तो आप लोगों को मैंने जो दी है वो कुछ इस तरह की थी कि जो हमारे झारखंड की बहनें हैं वहां पर नए मुख्यमंत्री आए हैं तो कुछ ना कुछ बहनों को लेकर के पहली कैबिनेट बैठक में उन्होंने कुछ कहा, तो ये बहुत जरूरी होता है। आगे कहना चाहूंगा, एक हमारे ग्रुप वगैरह में एक ये पड़ा हुआ है लेटर वगैरह, इसमें बुलावा है एक तरह का, तीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस दिन सोमवार यानी कि आज के दिन निगोही में परियोजना कार्यालय पर आवश्यक मीटिंग दोपहर साढ़े बारह बजे को लेकर के है। अब ये किस यूनियन की तरफ से क्या है इसके बारे में तो शायद मुझे लगता है इसमें नहीं पड़ा है, लेकिन कहना यही चाहूंगा इसमें जो लिख करके भेजा गया है उसका विरोध हमारे काफी भाई बहन भी कर रहे हैं और विरोध करना भी जायज है, क्योंकि उनका कहना है कि यहां पर क्या हो रहा है अभी मैं बताऊंगा। इसमें लिखा है कि सहायिकाओं को, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाओं को अपने एवं पति सहित जो है आधार कार्ड की फोटोकॉपी साथ में लाना है तथा उक्त दिनांक एवं समय पर उपस्थित होकर मीटिंग में शामिल होना अनिवार्य है, जिसकी उपस्थित की सूची बनाकर सूचना डीपीओ कार्यालय जाएगी, ऐसा बताया जा रहा है। यदि किसी बता रहे हैं किसी कारण वगैरह मजबूरी है तो सीडीपीओ एवं संगठन के संज्ञान में देकर छुट्टी स्वीकृत कराने का कष्ट करें और अनेकों प्रकार की जानकारी बताई एवं समझाई तथा दिखाई जाएंगी, ऐसा बताया जाएगा। पद्मा रस्तोगी हैं जिला अध्यक्ष आंगनबाड़ी यूनियन, इतना ही नीचे पड़ा हुआ है। अब कहना यह चाहूंगा मैं, ये क्यों हो रहा है? अगर बहनें वहां पर नहीं पहुंच पाए मीटिंग में तो छुट्टी लें और छुट्टी अवकाश घोषित कराएं, ये सारे संबंध में कुछ संज्ञान में नहीं आता। वहीं पर एक बात और दिखाना चाहूंगा, इसमें लेटर में यह भी पड़ा था नीचे कि मेरे जनपद में इस तरह से शाहजहांपुर की एक खबर है, शाहजहांपुर से जो भी बहनें हैं आंगनबाड़ी यूनियन बस इतना पड़ा है और पद्मा रस्तोगी, कोई भी हो मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यहां पर जो जानकारी भाई लोगों की तरफ से यह भी आ रही है कि मेरे जनपद में इस तरह से डीपीओ का दलाल बनकर भय दिखाकर आधार कार्ड मंगवाकर जबरदस्ती बीमे किए जा रहे हैं, जिला अध्यक्ष को पता तक नहीं है और पर्दे के पीछे वही साड़ी बेचने वाले महोदय। अभी आपने देखा था कुछ समय पहले यूनियन यूनियन के कुछ लोग जो दलाल कहे जाते हैं एक तरह से अधिकारियों के, वो मिलकर के जबरदस्ती आंगनबाड़ी बहनों पर साड़ियां बेच करके थोप रहे हैं, लाद रहे हैं, और आप जानते हैं चीजों को। आगे बताया जा रहा है ऐसे बीमे वगैरह भी जबरदस्ती बहनों को लेकर के कराए जा रहे हैं। तो ये कहां तक है कि यूनियन अधिकारियों के साथ मिलकर के चले और उनसे बात करे, यूनियन को अवगत कराएं या डीपीओ को अवगत कराएं, सीडीपीओ को अवगत कराएं, ये क्या सब कुछ चलता है। यूनियन की राह अलग है, अगर आप सिस्टम से मिलकर के चलेंगे तो आपके हाथ गंदे होंगे, आप जानते हैं ये अच्छाई वाले जो एक तरह के रास्ते होते हैं उन पर ये नहीं चल रहे। तो यहां पर काफी सारे आरोप भी लगते हैं। वहीं पर कहना चाहूंगा अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो ये गलत है और बहनों आप सब समझदार हैं जो भी शाहजहांपुर से हों, इन चीजों को बढ़ावा ना दें। अगर कोई आपके वहां गलत करता है तो पहली बात, जब अगर बहनें डरती हैं तो दूसरे यूनियनों को जो है हस्तक्षेप करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। आप जाइए, उनको बहनों को समझाइए और अपने अंडर में लीजिए अगर बहनें गलत डायरेक्शन में जा रही हैं। मेरे कहने का यह मतलब है कि कोई भी उनको लूटने का या जबरदस्ती उन पर कुछ थोपने का प्रयास बिल्कुल भी ना करे, ये गलत है। और इसके विरोध में अगर उत्तर प्रदेश में शाहजहांपुर में जो भी वहां पर अगुवाई कर रहा होगा, जैसे पद्मा रस्तोगी है, अगर ये गलत कर रही है तो यहां पर कोई दूसरा आएगा और वो यूनियन की कमान संभालेगा। बहनों पर किसी का कोई अधिकार नहीं है।
अधिकार तब रहेगा जब बहनें आपको प्यार दें, सम्मान दें। अगर आप बहनों पर जबरदस्ती कुछ लाद रही हैं, अगर बहनों के मुंह से एक बार भी आया कि आप गलत कर रही हैं उनके साथ में, तो बहनें आपको छोड़ करके किसी दूसरे के साथ में जाएंगी। तो यहां पर समझने वाली बातें मैं यही कहना चाहूंगा, जो भी हो पद्मा रस्तोगी, कि अगर आप गलत कर रही हैं, लोगों का जिस हिसाब से कहना है कि वहां पर साड़ी बेच करके जबरदस्ती बहनों पर सब कुछ लादा जा रहा है और डीपीओ सीडीपीओ की मिली भगत रहती है, तो ऐसे में ये चीजें जो आरोप लग रहे हैं ये आप पर ये भी गलत है और ऐसे संबंध में आपको सोचना चाहिए जो भी आप यहाँ पे कर रही हैं वो गलत है। यहाँ पर समूचा हिंदुस्तान देख रहा है ऑल इंडिया के माध्यम से, और मैं नहीं चाहता कि अन्य अन्य यूनियन आकर के हस्तक्षेप करें और जो भी आपकी इज्जत है वो भी यहाँ पर जाए। तो यहाँ पर गलत है क्या सही है इससे मुझे फर्क नहीं पड़ता, फर्क इस बात से पड़ता है कि जो चर्चाओं में चल रहा है वो कहीं ना कहीं तो आप में गलतियां होंगी, इसी वजह से लोग उंगली उठा रहे हैं। तो कहने का यह मतलब है जो आप गलत कर रहे हैं उनको आप समझें और उस चीज को आप छोड़ दें जो भी आप कर रहे थे। जैसे कि आप साड़ी बहनों पर लाद रहे थे, एक बार वीडियो तो मैंने देखा था लेकिन मुझे पूरी संज्ञान में जानकारी नहीं थी किस यूनियन का है, क्या है ये वीडियो और क्यों ऐसा किया जा रहा है। तो इस संबंध में कोई ठोस कदम या जानकारी नहीं आई, इसलिए विरोध नहीं हुआ। अभी हमारे पास लेटर भी है और बहुत से लोगों के मैसेज भी हैं, तो इस वजह से कहना यही चाहूंगा कि इन चीजों को बढ़ावा ना दें जो गलत है और गलत काम को बढ़ावा ना दें आप थोड़ी देर के लिए, क्योंकि डीपीओ सीडीपीओ उनका तो वेतन आता है, आप उनसे मिलकर के अगर दलाली करके बहनों को गुमराह करने की कोशिश करेंगे तो ये बहनें बर्दाश्त नहीं करेंगे, साथ ही साथ अन्य यूनियन भी नहीं करेंगे और यहां पर ऑल इंडिया भी नहीं करेगा। तो जैसा कि मैं कहना चाहूंगा, बहनें हमारी स्वतंत्र हैं, उन पर किसी भी तरह का जो है दबाव वगैरह नहीं पड़ना चाहिए। आगे मैं कहना चाहता हूं कि जो भी हमारे नए मुख्यमंत्री झारखंड के बने हैं उनको दिल से बधाई, और मैं यही उम्मीद करता हूं कि आने वाले समय में आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं को वो जो है अच्छे तरीके से सुनेंगे और उठाएंगे भी। ये ऐसा, ऐसा नहीं कि मुख्यमंत्री बन गए उसके बाद में अपना राज्य देखें। मैं उनसे यही संदेश देना चाहता हूं समूचे हिंदुस्तान को कि यहां पर वो कुछ ऐसा करें कि अन्य अन्य राज्यों में जो भी भाजपा सरकार है जो आंगनबाड़ी बहनों के साथ धोखाधड़ी कर रही है, तो ऐसे में उनको एक मैसेज जाए कि झारखंड में देखिए नए मुख्यमंत्री आते ही क्या किया है। तो यहां पर एक नाम तो मुख्यमंत्री का होगा, क्योंकि पार्टी का कभी नाम नहीं लेना चाहिए। मैं यही कहना चाहूंगा, पार्टी से कुछ नहीं होता, होता है तो एक सच्चे नेता से होता है। आप बहनों ने आपको वोट दिया तो कांग्रेस को देख करके नहीं दिया, क्योंकि वहां की जनता शायद आपसे प्रसन्न थी, आंगनबाड़ी बहनों को आप पर भरोसा था, इसीलिए आपको वोट दिया। तो कहने का यह मतलब है समझदार बहनें थी, इसी वजह से एक अच्छा नेता चुना, यानी कि आपको चुना, और यहां पर उम्मीदें थी और आप उनकी उम्मीदों को मत तोड़िए। पार्टी से लेना देना किसी को नहीं होता, क्योंकि पार्टी के मन में हमेशा नीतियां अपने लिए चलती हैं, लेकिन एक नेता होता है उसको चाहिए होता है, वह फील्ड पर जुड़ा होता है, आपको अपना राज्य देखना है और पार्टी को क्या है, उनके तो यहाँ भी पार्टी है वहां भी जो है बनते ही रहेंगे। तो कहने का यह मतलब है कि आपको अपना भविष्य देखना है और कुछ ऐसा करना कि हमारी बहनें जो है वो प्रसन्न हो, और साथ में पूरा हिंदुस्तान तो देख ही रहा है कि आप अपने राज्य में क्या कर रहे हैं। यह ऑल इंडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन गया जहां पर अगर कुछ भी गलत होता है, सही होता है, तो उसे पूरा हिंदुस्तान देखता है। धन्यवाद दोस्तों।